हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है सभी का हमारे YouTube channel D chemistry classes में। आज हम class 10th का, अ, जो CBSE Term-1 exam होने जा रहा है उसके लिए कुछ MCQs लेके आए हैं। तो आज हम केमिस्ट्री चैप्टर, अ, केमिस्ट्री के फर्स्ट चैप्टर के chemical reactions and equations chapter से हम कुछ MCQs लेके आए हैं, तो डिस्कस करेंगे। तो बहुत केयरफुली वॉच करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करते रहिएगा। देखिए आज का जो टॉपिक है वो हमारा वो chemical reactions and equation से है, ठीक है। तो इसको हम कई पार्ट्स में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए आपको स्क्रीन पर राइट में आपको स्क्रीन पर एक वर्कशीट दिखेगी जिसके क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एक एक करके। तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप इसको राइट में देखें, मैं इधर से इसको रीड करूँगा। देखिए इसमें आपको दिख रहा होगा, अ, पहला क्वेश्चन है हमारा, reaction F E two O three plus two A L gives A L two O three plus two F E is an example of, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करिए, इस रिएक्शन को लिख लीजिए। इसमें पूछा है कि जो रिएक्शन है वो किस टाइप का रिएक्शन है। पहला क्वेश्चन है हमारा, रिएक्शन आपका ये दिया हुआ है F E two O three plus, उसके बाद में है two A L gives A L two O three plus two F E, ठीक है। ऑप्शंस जरा चेक करिए, देखिए क्या क्या दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। दूसरा होगा डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, थर्ड आपका होगा डिसोसिएशन रिएक्शन एंड लास्ट आपका है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो देखिए डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस में क्या होता है, एक जो, अ, स्पीसीज है वो दूसरी जगह पहुंच जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर ऑक्सीजन आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये यहाँ पर ए एल लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर A L two O three है, यानी कि इसमें A L only A L है, यहाँ पर आपका ए एल के साथ में ऑक्सीजन आ रहा है। तो देखिए ये इसके साथ यहाँ पर आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये एक्सचेंज हो रहा है। और ऐसे केसेस जहाँ पर केवल एक ही चीज एक्सचेंज होती हो उस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, केवल डिस्प्लेसमेंट। और जहाँ पर दो चीजें आपस में एक्सचेंज हो रही हो, यहाँ पर केवल एक रिएक्टेंट का कुछ पार्ट दूसरे रिएक्टेंट में जा रहा है, इसका मतलब आपका ओनली यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट होगा। तो ये जो रिएक्शन है वो किस टाइप की हो जाएगी, ये आपकी डिस्प्लेसमेंट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए सभी लोग ऑप्शन चेक करिए, कौन सा ऑप्शन आपका दिया हुआ है, ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट होगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाएगी ये, ठीक है।
देख लीजिए यहाँ पर मैंने आपको बता भी दिया है क्या होता है। यहाँ ऑक्सीजन यहाँ ले लिया है इसने, यहाँ से जगह छोड़ के यहाँ आ गया है, ठीक है, तो इसलिए इसको डिस्प्लेसमेंट बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए सभी लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the statement for the following reaction are, यहाँ पे लिखा हुआ है two P B O plus C gives C O plus two P B. दूसरा क्वेश्चन है P B O plus C gives C O plus P B. इस रिएक्शन को हमें पहले केयरफुली देखना है, उसके बाद में उसके नीचे जो स्टेटमेंट्स हैं उनको हमें बताना है इसमें कौन सा ट्रू स्टेटमेंट है। तो देखिए इसमें लिखा हुआ P B is oxidise, P B is reduced, तो आपको पता है देखिए यहाँ पर P B is reduced, P B का रिडक्शन हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे देखिए, जैसे पी बी है, पी बी किस में कन्वर्ट हो रहा है, पी बी यहाँ पे क्या हुआ है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन है, यहाँ पर ऑक्सीजन रिमूव हो रहा है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो जब रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होता है तो वहां पर क्या होता है, रिडक्शन होता है, होता है कि नहीं होता है। जब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होता है तो वहाँ ऑक्सीडेशन होता है, जब रिमूवल ऑफ, अ, ऑक्सीजन होता है तो वहाँ पर रिडक्शन होता है। तो ये आपका रिड्यूस हो रहा है, सही बात है। दूसरा इसमें पूछा है सी ओ इज ऑक्सीडाइज्ड, ठीक है, C O is oxidised, check करिए सभी लोग, सी ओ जो है यहाँ पर अगर हम इसकी बात करें तो सी ओ में क्या हो रहा है, यहाँ पर एडिशन हो रहा है ऑक्सीजन का, ठीक है, यहाँ पर एडिशन हो रहा है ऑक्सीजन का। एडिशन ऑफ ऑक्सीजन क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या हुआ, सी ओ यहाँ पर लिखा हुआ है सी ओ इज ऑक्सीडाइज्ड, बहुत, बिल्कुल सही है, यहाँ पर सी ओ ऑक्सीडाइज हो रहा है और पी बी आपका क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, क्योंकि पी बी ओ पी बी में कन्वर्ट हो रहा है, इसमें रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन है, इसमें एडिशन ऑफ ऑक्सीजन है। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट और सेकंड दोनों स्टेटमेंट आपके क्या हैं, करेक्ट है। यहाँ पर सी इज ऑक्सीडाइज लिखा हुआ है, नहीं ये नहीं होगा। दूसरे का, अ, सेकंड ऑप्शन, अ, दूसरे का ए वाला करेक्ट होगा क्योंकि इसमें फर्स्ट एंड सेकंड दोनों करेक्ट हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा क्योंकि आपका फर्स्ट एंड सेकंड जो हैं ये दोनों करेक्ट हैं, ठीक है, पहले वाले दोनों ऑप्शंस आपके करेक्ट हैं। और इसमें जो देखिए ये जो को-, अ, फर्स्ट सेकंड थर्ड करके दिया है ये आपके ऑप्शंस नहीं है, ये आपके स्टेटमेंट्स हैं, और नीचे जो ए बी सी डी करके लिखे हुए हैं वो आपके ऑप्शंस हैं। तो बहुत ही केयरफुली इनको, अ, ऐसे क्वेश्चंस को ध्यान रखिएगा, इसमें बहुत ही केयरफुली इनको रीड करें, देन उसके बाद आंसर करें, नहीं तो आप इसमें फर्स्ट सेकंड में ही अगर चूज करने लगे तो फिर आपका आंसर गलत हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, in the following reaction term Y will be. तो सबसे पहले क्या करिए, रिएक्शन को ही लिख लेते हैं। रिएक्शन आपका क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 3 की मैं बात कर रहा हूं। रिएक्शन आपका गिवन है two F E C L three plus S two O F E C L three plus two H two O plus Y. ये जो वाई टर्म है इसी को हमें पता करना है, ये कौन सा हो सकता है, will be. यहाँ पर आगे इसके दिया हुआ है two F E C L two plus H two S O four plus H C L, ये आपका रिएक्शन गिवन है, प्लस टू एच सी एल। अब आपको ये वाई एक्सपेक्ट करना है, तो आप ये सोचिए जरा, यहाँ पर देखिए ऑप्शंस पहले चेक कर लेते हैं। ऑप्शंस में पहला ऑप्शन दिया है सल्फर यानी कि एस, दूसरा है एच टू एस, तीसरा आपको दिख रहा होगा S O two and fourth आपका है सी एल टू। तो आप ये उम्मीद करिए, देखिए कोई सल्फर वाला तो एटलीस्ट होगा ही होगा, क्योंकि यहाँ पर H two S O four लिखा हुआ है, इधर आपका सल्फर कहीं नहीं है, तो यहाँ पर फर्स्ट सेकंड थर्ड में से ही कोई हो सकता है। दूसरी बात यह है ऑक्सीजन को जरा काउंट करिए, देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन कितनी है, इधर आपका टू एटम है, इधर कोई एटम नहीं है, इधर आपका फोर एटम है, तो यहाँ ऑक्सीजन भी शॉर्ट है, एक सल्फर शॉर्ट है, एक, अ, दो ऑक्सीजन शॉर्ट हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर ये क्या हो जाना चाहिए, इसको आपका एक सल्फर शॉर्ट था इधर, ठीक है। आप इधर different type of atoms count कर लीजिए, जैसे यहाँ पर एफ ई है, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, एफ ई अभी कितनी बार है, यहाँ पर दो बार है तो दो इसको लिख दिया। सी एल यहाँ कितनी बार है, सी एल आपका टू थ्री जा सिक्स टाइम्स है। ऐसे ही हाइड्रोजन को अगर काउंट करेंगे तो हाइड्रोजन टू टू जा फोर है एंड ऑक्सीजन आपका टू वन जा टू है, ठीक है। इधर आते हैं, इधर देखिए एफ ई आपका कितना है, टू है, सी एल आपका कितना है, टू टू जा, यहाँ इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ हो जाएगा फोर, और ये आपका टू सी एल इधर भी है तो ये टू और ये फोर कितना हो जाएगा, टोटल आपका सिक्स हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर हाइड्रोजन को देखिए, हाइड्रोजन कितनी बार है यहाँ पे, टू यहाँ पे है, टू यहाँ पे, फोर हो गया। उसके बाद में सल्फर यहाँ पर ओनली वन टाइम्स है। ऑक्सीजन को जरा चेक करेंगे तो ऑक्सीजन कितनी बार है, फोर टाइम्स है। तो ये आपको डेटा मिल रहा है। आपको इधर क्या शॉर्ट मिल रहा है, एक तो ऑक्सीजन आपको दो कम मिल रहा है और एक सल्फर यहाँ पे नहीं है, सल्फर यहाँ पर बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो सल्फर जब यहाँ बिल्कुल नहीं है तो इसका मतलब एक सल्फर होगा और दो ऑक्सीजन होंगे, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चेक कर लीजिए इसमें कौन सा ऑप्शन ऐसा है जिसमें एस ओ टू दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर थर्ड आपका है, that's mean इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चंस ज़रूर आपको एग्जाम में मिलेंगे, ठीक है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा, एस ओ टू जो होगा ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको हमने सर्किल कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, which of the following substance is used in black and white photography. बहुत आसान है, ये लर्निंग स्किल का क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन दिया है A G C L, P B N O three, F E S O four, C A C O three. हमेशा ध्यान रखना जो ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी होती है, क्वेश्चन नंबर फोर की मैं बात कर रहा हूँ, ब्लैक एंड वाइट जो फोटोग्राफी होती है वो हमेशा सिल्वर के कंपाउंड यूज़ किए जाते हैं। तो यहाँ पर आप ये देखेंगे, पहले ऑप्शंस में ये चेक कर लीजिए कौन सा कंपाउंड सिल्वर वाला है, ठीक है, यानी कि एजी से रिलेटेड है फोटोग्राफी, चेक कर लीजिए, ठीक है, कौन सा यूज किया जाता है, ए जी सी एल होता है, ठीक है, ए जी सी एल ही दिया है या ए जी एन ओ थ्री होता है वो भी हम लिख सकते थे। सिल्वर क्लोराइड जो होता है वो आपका इसमें यूज किया जाता है। तो इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, पहला ही ऑप्शन है आपका, तो ऑप्शन फर्स्ट आपका करेक्ट हो जाएगा इसमें, option number A will be correct. Okay, next question पे चलिए। मल्टीपल चॉइस में आपको टाइम बहुत कम मिलता है, इसलिए बहुत फटाफट क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए, आप अपनी स्पीड जरूर बढ़ाइएगा, कोशिश करिएगा हमारे साथ ही सुनने के साथ में देखने के साथ साथ आप करने की कोशिश करिएगा और समझते भी रहिएगा। Next question, question number five, which one of the following person introduced first the word chemical equation. बहुत आसान है, केमिकल इक्वेशन जो है सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था। ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे, पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है न्यूटन, दूसरा है नर्ट्स, तीसरा है लेवोसियर एंड डी है मेंडलीफ। तो इसमें लेवोसियर हो जाएगा, ठीक है। केमिकल रिएक्शन जो आपका ये वर्ड है केमिकल रिएक्शन, ठीक है, ये किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, लेवोसियर के द्वारा। यहाँ पर जो आपका, अ, सी वाला ऑप्शन है लेवोसियर, ठीक है, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ये लर्निंग स्किल का क्वेश्चन है, अगर ये आपको लर्न होगा तभी आप ये कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा सभी लोग। चैप्टर भी आपका chemicalreactionandequation है, ठीक है, और चैप्टर आपका ये है तो that's mean ये आपका पहला ही, पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन अगर आपसे किया जाए तो यही होता है कि केमिकल रिएक्शन वर्ड का यूज सबसे पहले कौन किए थे या किसने इसको डिस्कवर किया था, तो लेवोसियर ने किया था। इसको टिक कर लीजिए फटाफट। Next question, question number seven, which of the following is not a physical change. बड़ा आसान क्वेश्चन है, नाइन्थ में आपने फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस पढ़े होंगे। देखिए ऑप्शंस पढ़ते जाइए, आपको तुरंत पता चल जाएगा। पहला ऑप्शन है boiling of water to, uh, boiling of water to give water vapour, बहुत आसान है। देखिए वाटर वेपर अगर आप बना रहे हैं वाटर से, तो वाटर वेपर से वाटर फिर से बन जाएगा, that's mean ये आपका क्या हो जाएगा, फिजिकल चेंज हो जाएगा। हमसे पूछा गया है कौन सा नहीं फिजिकल चेंज है, ध्यान दीजिएगा, not a physical change. Next आपका ऑप्शन है melting of ice to give water, ठीक है, आइस को आपने मेल्ट करके वाटर बना लिया, then water को फिर से फ्रीज करके आइस बना सकते हैं, इसका मतलब ये भी आपका फिजिकल चेंज हो गया। सी ऑप्शन है dissolution of salt in water, salt को वाटर में डिसॉल्व करिए, ठीक है, साल्ट सोल्यूशन बन जाएगा।
अब इस साल्ट सोल्यूशन को आप फिर से अगर इसमें साल्ट सोल्यूशन को आप हीट कर दें तो वाटर वाटर इवापोरेट हो जाएगा, फिर से आपका क्या, अ, रह जाएगा, साल्ट रह जाएगा। That's mean आप साल्ट एंड वाटर को सेपरेट कर सकते हैं फिर से। ये भी आपका क्या हो गया, ये भी आपका फिजिकल चेंज हो गया। एंड लास्ट ऑप्शन आपका है कंबशन ऑफ एलपीजी। एलपीजी ये जो गैस जो, अ, घरों में जो खाना बनाने में इस्तेमाल होती है एलपीजी गैस, इसको अगर आप जलाते हैं तो दोबारा इसको आप नहीं कैद कर सकते सिलेंडर में। तो ये आपका कौन सा चेंज हो जाएगा, यही आपका जो है ये आपका केमिकल चेंज होगा, ठीक है। क्या था इसमें, ने-, लास्ट ऑप्शन है कंबशन ऑफ, कंबशन का मतलब होता है जलाना, ठीक है। कंबशन ऑफ एलपीजी, एलपीजी क्या है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ठीक है। हाउस होल्ड जो खाना बनाने में यूज़ किया जाता है सिलेंडर, उसी को एलपीजी बोलते हैं। ये आपका क्या है, ये आपका एक केमिकल चेंज है। बाकी ऊपर जितने भी ऑप्शन दिए हैं वो सारे के सारे कैसे हैं, वो सब के सब फिजिकल चेंज हैं। तो ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा, यानी ये किस ऑप्शन में आपका मेंशन है, ये ऑप्शन डी में आपका शायद मेंशन होगा, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पे जाइए सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, the following reaction is an example of. तो सबसे आसान है, देखिए यहाँ पर ये जो रिएक्शन है सबसे पहले इसको लिख लीजिए आप। क्वेश्चन नंबर सेवन है, four N H three plus O two gives four N O plus six S two O. ये आपका केमिकल रिएक्शन है। आपको ऑप्शंस भी चेक करने हैं। पहला ऑप्शन है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, दूसरा है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, तीसरा आपका रेडॉक्स रिएक्शन, ठीक है, तीसरा आपका रेडॉक्स रिएक्शन है, और चौथा आपका है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो इसमें जो आपका रिएक्शन है इसमें एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो देखिए इसमें पहला ऑप्शन तो आपका सही है, डिस्प्लेसमेंट तो है ही इसमें, किसका किससे डिस्प्लेसमेंट हुआ है जरा चेक करिए। देखिए यहाँ पर क्या है, नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन था, बट यहाँ पर नाइट्रोजन के साथ क्या है, ऑक्सीजन है, ठीक है। यहाँ इसको इसको चेक करिए, देखिए इन दोनों में किसका एक्सचेंज हुआ है, इसमें हाइड्रोजन यहाँ से चला गया है और नाइट्रोजन ने इसकी जगह ले ली है, ठीक। अब देखो यहाँ पर केवल ऑक्सीजन था, इसको इसको कंपेयर करिए, यहाँ केवल ऑक्सीजन था, यहाँ पर क्या हुआ, हाइड्रोजन ऐड हो गया, ठीक है, एडिशन हो गया हाइड्रोजन का। तो यहाँ पर एक चीज़ तो पक्की हो गई कि ये जो रिएक्शन है या डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ठीक है, यहाँ पर ये रिएक्शन डिस्प्लेसमेंट तो हो ही गई, तो एक रिएक्शन हो गई। चलो लिख लेते हैं इसको, ये डिस्प्लेसमेंट है क्योंकि जगह बदल रहे हैं एटम्स इसमें, ठीक है। दूसरा जरा चेक करिए, और इसमें जो रिएक्शंस के टाइप दिए कहीं ऐसा तो नहीं इसमें और भी कोई हो। एक चीज़ और भी है इसमें, यहाँ पर देखिए ये आपका जो इसमें कन्वर्ट हो रहा है, ये एन एच थ्री से ये इसमें जा रहा है, इसमें किसका एडिशन हो रहा है, ऑक्सीजन का एडिशन हो रहा है, और इसमें हाइड्रोजन का एडिशन हो रहा है। इस वाले टर्म में यहाँ पर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, ऑक्सीजन का एडिशन हो रहा है। तो देखिए यहाँ एडिशन ऑक्सीजन का हो रहा है, यहाँ एडिशन हाइड्रोजन का हो रहा है। तो इसका मतलब देखिए addition of oxygen, addition of hydrogen क्या होता है? Addition of oxygen means, addition, addition of oxygen means होता है ऑक्सीडेशन, होता है कि नहीं होता है, पढ़ा होगा आपने, ठीक है। और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन जो होता है उसको रिडक्शन पढ़ते हैं, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन जो होता है उसको हम रिडक्शन पढ़ते हैं। तो देखिए एक ही रिएक्शन में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों हो रहे हैं, तो दोनों हो रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आपका रेडॉक्स रिएक्शन भी होगा। तो देखो ऑप्शन नंबर थर्ड भी आपका दिया हुआ है रेडॉक्स रिएक्शन। तो एक तो ये रेडॉक्स रिएक्शन वाला सही है, ठीक है, और एक ये डिस्प्लेसमेंट वाला भी इसमें है। तो जरा देखिए कौन सा ऑप्शन ऐसा है जिसमें डिस्प्लेसमेंट और रेडॉक्स के दोनों के बारे में लिखा हुआ है। हमारा डिस्प्लेसमेंट वाला रिएक्शन जो है वो फर्स्ट, अ, स्टेटमेंट में दिया हुआ है और थर्ड वाले स्टेटमेंट में दिया हुआ है, थर्ड वाले पॉइंट में दिया है रेडॉक्स रिएक्शन। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें फर्स्ट एंड थर्ड ही केवल मेंशन है? देखिए ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। ऑप्शन सी में फर्स्ट एंड थर्ड दोनों आपके मेंशन किए गए हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ये जो रिएक्शन है ये आपका रेडॉक्स रिएक्शन भी है एंड आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन भी है। समझते चलिएगा साथ में। क्वेश्चन नंबर एट पे जाइए सभी लोग। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, which of the following are exothermic process. बहुत आसान है इसमें स्टेटमेंट्स। पहला स्टेटमेंट है reaction of water with quick lime. Quick lime के साथ अगर वाटर का रिएक्शन कराएँगे तो ये क्या होता है, देखिएगा सभी लोग। अगर क्विक लाइम यहाँ लेते हैं, ये चूना जो होता है, इसको अगर वाटर के साथ रिएक्शन कराएँगे तो हमेशा ये कैसा होता है, एक्सोथर्मिक होता है। ध्यान रखना, एक्सोथर्मिक मतलब उसमें एनर्जी निकलती है, उसमें हीट निकलती है, तो ये एक्सोथर्मिक हो गया। उसके बाद में पूछा है डाइल्यूशन ऑफ एसिड, ये भी होता है। डाइल्यूशन किसी भी एसिड में अगर आप वाटर मिलाते हैं, ठीक है, किसी भी एसिड में वाटर मिलाते हैं तो ये भी आपका एक्सोथर्मिक होता है। हमेशा ध्यान रखना, एसिड में वाटर नहीं मिलाते हैं, वाटर में एसिड मिलाते हैं, क्योंकि ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, एकदम से बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलेगी जिससे बर्तन के ब्रेक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, इसलिए वाटर में एसिड मिलाते हैं, ना कि एसिड में वाटर। तो यहाँ पर ये तो डेफिनेटली आपका एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता ही होता है। तीसरा है एवापोरेशन ऑफ वाटर। एवापोरेशन हमेशा कूलिंग प्रोड्यूस करता है, आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा। जब वाटर वेपर्स निकलती हैं, जैसे हम लोगों के शरीर से पसीना जब सूखता है तो हमको ठंडक महसूस होती है, क्यों? क्योंकि evaporation causes cooling, cooling create करता है। तो ये तो आपका एंडोथर्मिक हो गया।
लास्ट है सब्लिमेशन ऑफ कैम्फर। कैम्फर को जब जलाते हैं तो वो भी आपका, अ, एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है। तो ये जितने भी आपके दिए हुए हैं इसमें फर्स्ट एंड सेकंड वाला ही सही है। इसका मतलब जो एट्थ है आपका, ये पहला ये था और ये दूसरा है, यही तो है, ये पहला स्टेटमेंट है और ये दूसरा, दूसरा स्टेटमेंट। तो दोनों प्रोसेस जो हैं एक्सोथर्मिक हैं और हमसे यही पूछा गया है इसमें कि कौन से प्रोसेस इसमें एक्सोथर्मिक हैं। इसका मतलब यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ऑप्शन ए में ही आपके ये दोनों दिए हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है last question of this video, question number 9। A brown red shiny element X gets oxidized in air to form a black color compound Y. X and Y will be. बहुत आसान है, देखिए इसमें ऐसा कम, इसमें जितने, जितने भी ऑप्शन दिए हैं जरा चेक करिए, ऑप्शन से ही आपके आंसर निकल आएंगे। पहला ऑप्शन दिया है C U and C U S. तो देखिए सी यू जो होता है वो ब्राउन रेड ब्राउन कलर का होता है, कॉपर जो होता है वो ब्राउन रेड कलर का कंपाउंड, अ, एलिमेंट है। ठीक है, तांबा जो होता है, कॉपर जो होता है वो ब्राउन रेड होता है, अ, कलर का। तो ये तो बात सही है, बट सी यू एस जो दिया है ये आपका नहीं होता है, सी यू एस आपका ग्रीन होता है। ठीक है, इसमें उसने पूछा है कि ब्लैक कलर कंपाउंड। अगले ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं, C U and C U O, ये आपका सही है। देखिए सी यू आपकी क्या होती है, क्वेश्चन नंबर 9 की मैं बात कर रहा हूँ। कॉपर एक ऐसा एलिमेंट है जो आपका क्या है, ब्राउन रेड इसका होता है। ठीक है, ब्राउन रेड एलिमेंट है। ठीक है, और इसमें जो इसका ऑक्साइड है, इसको जब आप एयर से, एयर की प्रेजेंस में इसको हीट करते हैं तो कॉपर ऑक्साइड बन जाता है, और ये आपका कैसा होता है, ये ब्लैक कलर होता है इसका। ठीक है, ब्लैक कलर इसका होता है। तो इन दोनों ऑप्शंस में देखिए ये दोनों किस में दिए हैं, ये बी वाले में दिए हैं, तो आपका ये बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम इतने ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, बाकी के जो क्वेश्चंस हैं आपके वो नेक्स्ट वीडियो में हम जरूर डिस्कस करेंगे। तो अभी आज के लिए इतना ही, और हमारे साथ बने रहिए, आपको बहुत आनंद आएगा। ठीक है, ये सारे जो क्वेश्चंस हैं मैं विद एक्सप्लेनेशन आपको डिस्कस कर रहा हूँ, तो ये चीज़ भी आप अगर नोट करना चाहते हैं तो उसका स्क्रीनशॉट जरूर लेते रहिएगा वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले नए नए क्वेश्चंस के साथ में, नए एक्सप्लेनेशन के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। पढ़ते रहिए और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिए।